बांगलादीश के हालाद किसी से छिपे नहीं हैं जिस तरह का बवाल और कत्लियाम वहां मचा हुआ है उसने सब को सकते में डाल दिया है इन्हीं बेकाबू हालादों के कारण शेख हसीना को भी देश छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा था लेकिन क्या आप जानते हैं कि शेख हसीना कितने आनन फानन में देश छोड़ की निकली शलिए इसके इंसाइड स्टोरी हम आपको बताते हैं तो बांगलादेश के पूर्व प्रधान मंत्री शेख हसीना को सुमवार को देश छोड़ने के लिए सिर्फ 45 मिनट का समय दिया गया था ये वो समय है चो सेना ने उन्हें दोपहर में दिया और उसके बाद कह दिया कि देश छोड़कर चली जाएए ये वाक्या उस दिन का है जब आंगलादेश के ततकालीन प्रधान मंत्री तमाम विरोध प्रधर्शनों के बावजूद भी अपने पद से इस्तिफा देने के लिए तयार नहीं दिख रही थी उनका कहना था कि चाहे जो हो जाए वो अपने पद से इस्तिफा नहीं देंगी लेकिन फिर 45 मिनट के भीतर ही कुछ ऐसा हुआ कि शेख हसीना ने सिर्फ अपने पद से इस्तिफा दिया बलकि देश छोड़ने को भी तयार हो गई और ये जब होता है सिर्फ एक फोन कॉल के बाद ये फोन कॉल किसका था उन्हें किसने पद से इस्तिफा देने के लिए मनाया ये तमाम बाते हम आपको आगे बताएंगी उसे पहले ये जानना जरूरी है कि देश छोड़ने से पहले शेख हसीना रैष्ट्यो के नाम वीडियो संदेश देना चाहती थी लेकिन बांगलादेश सेना ने उसकी भी जाज़त नहीं दी शेख हसीना ने अपनी ये वीडियो अपने इसी बीचेक चिठ्धी के तौर पर लिख कर रखी थी लेकिन सेना के अधिकादियों ने वो चिठ्धी को पढ़ने और वीडियो बनाने की भी अनुमती नहीं दी पूर्व बीम शेख हसीना अपने देश को संबोधित करना चाहती थी और बताना चाहती थी कि वो क्या सोच रही है और अपने देश में शांती बाहल करने के लिए क्या कदम उठा रही है दरसल बांगरादेश सेना में दो गुट हो गए थी सेना के बड़े अधिकारी शेख हसीना के पक्ष में थे लेकिन सेना की जूनियर अधिकारी और आर्मी के साथ रिटार्ड अफसर शेख हसीना के खिलाफ थे और इन सब के भी शेख हसीना ऐसी फस गई कि उन्हें अपना देशी छोड़ना पड़ा खास बात यह है कि जो शेख हसीना अपने पद से इस्तिफा देने तक के लिए तयार नहीं थी वो आखिर मानी कैसे और देश तक छोड़ने के लिए राजी हों गए तो बांगला देशी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार शेख हसीना ने जब अपने पद से इस सिफा देने से साफ दोर पर इंकार कर दिया तब उनकी सुरक्षा के जिम्मेदारी उठाने वाले कुछ आला अधिकारियों ने उनकी बेहन शेख रेहाना से बात की बदा जोर रहा है कि शेख हसीना ने अपने बहन की बात माणने से ही साफ इंकार कर दिया था इसके बाद एक वरिश्ट अधिकारी ने उनके बेटे को फोन किया अधिकारी ने उनके बेटे से फोन पर देश के मौझूदा हालात और शेख हसीना की सुरक्षा को लेकर बात की वरिष्ट अधिकारियों से बात करने के बाद जोई ने मा शेख हसीना को फोन किया नोंने अपनी मा को पत छोड़ने के लिए कहा इस बार शेक हसीना प्रधान मंत्री का पत छोड़ने से इंकार नहीं कर पाई। बेटे से हुई बाच्छित के बाद ही शेक हसीना ने अपने पत से सिफ़ा दे दिया और उसके बाद वेतेश छोड़कर भारत चलिया है। भारत चलिया है।